नमस्कार दोस्तों हमारी YouTube चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे गर्मी के मौसम में निखरी तवचा पाने के लिए करने वाले बहतर अपायों के बारे में तो दोस्तों गर्मी के मौसम आते ही आपके चेहरे के चमक खोने लगते हैं इसलिए इस मौसम में तवचा में नमी बनाए रखना और उसका पोसंड बेहत जरूरी है आज हम आपको घर पर बने फेस पैक के बारे में बताएंगे जिसे आप इस पैक का इस्तमाल कर अपने चेहरे की निखार पर करार रख सकती हैं आप तवचा में निखार लाने के लिए खीरा बादाम और सहथ से बना पैक भी लगा सकती हैं खीरे का ओवरनाइट फेस पैक बनाने के लिए सबसे पहले मिकसर के इस्तमाल से खीरे का रस निकालें अब इसमें गुलाब जल और ग्लिस रिजन समान मातरा में मिलाएं पिष्ट को ना जादा पतला बना, ना जादा गाडा बना और अब इसे रात में सौने जाने से पहले लगा लिजिए सुबह में चेहरे को साब पानी से धुल लें और थप थपा कर सुखा लें कुछ दिनों में आपको अपने चेहरे के रंग में काफी बदलाओ नजर आएगा टामाटा का गूदा और रस तुचा पर से टैनिंग हटाने की काफी मददगार होता है या तुचा को कॉमल चमकदार बनाने के साथ ही रंग साब भी करता है इसे बालों पर भी लगाया जा सकता है जिसमें बालों में चमक आती है और तीज दूब में सुरक्षा परदान करती है आपकी खूब सूरती को बढ़ाएंगे ये पांच ग्रीन टी प्रोड़क्ट तो पहला है दोस्तों खेरे का पैक्टामाटर का रस हल्दी वैसन दही और नीवू के रस में बना फेस पैक आपकी तुचा में निकार और चमक बना रखने के लिए सबसे उप्योक्त है दूसरा है तरबूच फेसियल खेरा फेसियल इस्ट्रा बेरी फेसियल और आलू का इस्तमाल कर फेसियल किया जा सकता है ये चीजें आपके चेहरे को ताजगी का हैसास देंगी और तौचा को रिजू भी नहीं टेंग करेंगी इससे गर्मी के मौसम में तौचा को ठंडक महसूस होगा तौचा को हानी का रख पारा वैगनी के रणों से बचा रखने का यह सही समय है क्योंकि तेज दूप में टैनिंग दाग धबे पढ़ने और जुरियां पढ़ने जैसी समस्य हो सकती है एक नेबू को दो हिस्सों में काट लें आदे हिस्से से सीधे तौचा पर गोल गोल घुमाते हुए मलें ऐसा कम से कम पांच मिनट करें उसके बाट ठंडे पानी से चहरा धोलें नेबू का रस बिटामिन सी से भर पूर होता है जो तौचा का रंग हलका करता है हल्दी और प्रज़ाही का पेश्ट इस्तिमाल करना भी कारगर होगा तो में दोस्तों हमारे द्वारती की जनकारिया आपको पसंद आए होगी यदि याए वीडियो आप यूटूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें यदि याए वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें धन्वाद दोस्तों